नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जेएसएससी को भेजी गई छब्बीस हजार एक शिक्षकों की नियुक्ति की अधियाचना। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को राज्य के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में छब्बीस हजार एक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अधियाचना भेज दी गई है। इनमें से बारह हजार आठ सौ उनहत्तर पद सहायक अध्यापक संविदाधारी कर्मियों के लिए आरक्षित रखे गए हैं। इनमें कक्षा एक से पाँच के लिए चौवन सौ उनहत्तर पद, जबकि कक्षा छः से आठ के लिए चौहत्तर सौ पद आरक्षित हैं। शिक्षक नियुक्ति में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा जे टेट में सफल होना अनिवार्य है। बता दें, मौजूदा समय में Jharkhand में लगभग चौदह हजार बयालीस पारा शिक्षक डे टेट सफल हैं। इनमें कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए संतानवे सौ उनचालीस पारा शिक्षक और कक्षा छः से कक्षा आठ के लिए तैंतालीस सौ तीन पारा शिक्षक शामिल हैं। वहीं कक्षा छः से कक्षा आठ में जेटेट सफल सभी शिक्षकों की नियुक्ति होने पर भी तीन हज़ार संतानवे पद रिक्त रह जाएंगे, जबकि कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के लिए आरक्षित सभी पदों की नियुक्ति होने की स्थिति में बयालीस सौ सत्तर पारा शिक्षकों को अगली नियुक्ति होने का इंतजार करना पड़ेगा। दिव्यांग खिलाड़ियों की बेहतरी के लिए बीसीसीआई से मुलाकात। Jharkhand के दिव्यांग खिलाड़ियों में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। Jharkhand cricket association for differently abled ने बीसीसीआई से बेहतर संसाधन उपलब्ध कराने की मांग की है, ताकि Jharkhand के दिव्यांग खिलाड़ी अपने हुनर का लोहा देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी मनवा सके। Jharkhand cricket association for different abled को मजबूत बनाने के लिए डीसीसीआई की ओर से पहल की जा रही है। ईस्ट जोन में आने वाले विभिन्न राज्यों के डिसेबल क्रिकेटर्स को कैसे बेहतर मौका मिले, डीसीसीआई के महासचिव रविकांत चौहान ने कहा है कि पिछले कई वर्षों से पूरे देश में दिव्यांग खिलाड़ी अपने अपने राज्य स्तरीय मैच खेलते आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को उनके हुनर के हिसाब से सम्मान नहीं मिल पाता। पति और तीन बच्चे मूकबधिर, पत्नी ने लगाई जेएमएम नेता से मदद की गुहार। करमटोली में रहने वाले राधेश्याम तुरी और उनके तीनों बच्चे जन्म से ही मूक बधिर हैं। जब उनके बेटे करण ने बारहवीं परीक्षा पास की, तब उसकी मां आगे की पढ़ाई जारी रखने के लिए झामुमो के नेता सुप्रियो भट्टाचार्य से मिलने पहुंची और मदद की अपील की। मां ने बताया है कि घर में सिर्फ वही बोल और सुन पाती है, उसके पति, एक बेटा और दो बेटियां न तो बोल पाते हैं न ही सुन पाते हैं। उन्होंने बताया है कि मां होने की वजह से वह अपने बच्चों की भावनाओं को बखूबी समझती है। उन्होंने कहा कि जिला स्कूल से बारहवीं की परीक्षा पास करने के बाद सरकार या तो आगे की पढ़ाई के लिए मदद करे या कोई रोजगार की व्यवस्था करे ताकि जीविका चल सके।
Jharkhand में 11 जुलाई से भारी बारिश के आसार। मौसम केंद्र रांची ने राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में 11, 12 और 13 जुलाई को भारी वर्षा की संभावना जताते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र रांची के अनुसार Jharkhand के उत्तर पूर्वी जिले देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में 11, 12 और 13 जुलाई को कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। वहीं भारी वर्षा की संभावना को देखते हुए मौसम केंद्र ने इसके कृषि क्षेत्र पर पड़ने वाले प्रभाव आधारित विश्लेषण पूर्वानुमान जारी किया है। अपने पूर्वानुमान में मौसम केंद्र रांची ने क्षेत्र के किसानों से अपने अपने क्षेत्रों में जल निकासी की उचित व्यवस्था कर लेने और वर्षा के पानी का उपयोग विभिन्न फसलों की बुआई में करने का आग्रह किया है। वहीं मौसम केंद्र रांची के अनुसार राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में भारी बारिश की वजह से कृषि और बागवानी पर खराब प्रभाव पड़ेगा। चेक बाउंस मामले में अमीषा पटेल ने लगाई रांची सिविल कोर्ट में हाजिरी। चेक बाउंस मामले में आरोपित बॉलीवुड अभिनेत्री अमीषा पटेल ने रांची सिविल कोर्ट में हाजिरी लगाई है। इस दौरान उन्होंने अपने ऊपर लगे सभी आरोपों से इनकार किया। अब अमीषा पटेल इस मामले में ट्रायल फेस करेगी। बता दें, पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने उन्हें कोर्ट में उपस्थित होने का आदेश दिया था, जिसके बाद वह कोर्ट में उपस्थित हुई। रांची के रहने वाले अजय सिंह के अमीषा पटेल ने फिल्मों में पैसे लगाने के नाम पर पैसे लिए थे। वापसी के दौरान उन्होंने जो चेक प्रदान किए वह बाउंस कर गए। मामला साल 2018 का है। उस दौरान अमीषा पटेल ने फिल्म देसी मैजिक बनाने के नाम पर Jharkhand के फिल्म निर्माता अजय कुमार सिंह से अढ़ाई करोड़ रुपए लिए थे। समझौते के अनुसार जब फिल्म जून 2018 में रिलीज नहीं हुई तो अजय ने अपने पैसे वापस मांगे थे। मंगलवार को सारथी ऑन व्हील जागरूकता रथ रवाना करेंगे मंत्री बन्ना गुप्ता। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मंगलवार को सारथी ऑन व्हील जागरूकता रथ रवाना करेंगे। विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग की ओर से आयोजित कार्यक्रम में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना शामिल होंगे। इस दौरान विश्व जनसंख्या दिवस राज्य स्तरीय कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। साथ ही सारथी ऑन व्हील का फ्लैग ऑफ शहरी क्षेत्रों के लिए करेंगे। इस कार्यक्रम के दौरान स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ साथ रांची के विधायक सीपी सिंह, रांची सांसद संजय सेठ भी मौजूद रहेंगे। इस कार्यक्रम का आयोजन रांची के चाणक्य बीएनआर होटल में सुबह करीब 11 बजे से किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में शिरकत करने वाले अतिथियों में कई अन्य लोग भी मौजूद रहेंगे। साथ ही सुबह करीब 11 बजे ही स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता सारथी ऑन व्हील जागरूकता रथ रवाना करेंगे। Jharkhand के पाँच जिलों में होगी मनरेगा लोकपाल की नियुक्ति। Jharkhand के पाँच जिलों गुमला, लोहरदगा, चतरा, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां में लोकपालों की नियुक्ति होगी। इन जिलों में एक साल बाद लोकपालों की नियुक्ति होने जा रही है। मनरेगा की योजनाओं की शिकायतों से निपटारा के लिए लोकपालों की नियुक्ति की जा रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी सहमति दे दी है। ऐसे में आज हम जानेंगे कि लोकपाल के कार्य क्या हैं। बता दें, Jharkhand सरकार ने पिछले साल उन्नीस जिलों के लिए लोकपालों की नियुक्ति की गई थी।
अब बाकी पाँच जिलों में नियुक्ति की प्रक्रिया जारी है। इसका फायदा ये हो रहा है कि लोकपाल के माध्यम से जिलों में मनरेगा की शिकायतों पर त्वरित सुनवाई हो रही है, वहीं फैसले भी दिए जा रहे हैं। इससे तमाम प्रकार की गड़बड़ियाँ के चांसेज कम हो जाते हैं। हर हर महादेव के नारे से गूंजे Jharkhand के शिवालय। Jharkhand में सावन के पहली सोमवारी पर विभिन्न शिवालयों में भारी भीड़ उमड़ पड़ी है। इस दौरान भक्तों का उत्साह देखते ही बन रहा है। राज्य के प्रमुख शिव मंदिरों में श्रद्धालु सुबह से ही जलार्पण के लिए कतारबद्ध खड़े हैं। वहीं देवघर के बाबा मंदिर में कल शाम से ही भक्तों की भीड़ लगी है। इस दौरान भक्तों के उत्साह देखते ही बन रहा है। राज्य के तमाम मंदिर परिसर हर हर महादेव के नारों से गूंज उठा है। बता दें, सावन की पहली सोमवारी पर Jharkhand के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर में भक्तों का जनसैलाब उमड़ पड़ा। राजकीय श्रावणी मेला 2023 की पहली सोमवारी पर बोल बम और हर हर महादेव से पूरा मंदिर गूंज उठा है। Jharkhand में दिव्यांग बुजुर्ग व बीमार घर बैठे करा सकेंगे आधार का काम। बुजुर्ग, दिव्यांग और बिस्तर पर पड़े व्यक्ति अब घर बैठे आधार का काम करा सकेंगे। इन्हें आधार सेवा केंद्र जाने की जरूरत नहीं है। यह सुविधा UIDAI ने शुरू कर दिए हैं। हालांकि इसके लिए थोड़ी प्रक्रिया पूरी करनी होगी और लोगों को अतिरिक्त भी चार्ज चुकाने होंगे। घर पर आधार का काम कराने के लिए ऐसे लोगों के परिजनों को सबसे पहले नज़दीकी आधार सेवा केंद्र या रियाडा भवन स्थित UIDAI के कार्यालय में आवेदन देना होगा। आवेदन के साथ डॉक्टर का मेडिकल सर्टिफिकेट, उम्र का प्रूफ या विकलांगता प्रमाण पत्र देना होगा। आवेदन पर मंजूरी मिलने के बाद किट मूवमेंट की अनुमति UIDAI के अधिकारी देंगे। इसके बाद तय तिथि और समय पर आधार के काम के लिए किट लेकर ऑपरेटर जाएंगे और आपका काम कर दिया जाएगा। Jharkhand में 40 प्रतिशत की दर से बढ़ रहे नशे के रोगी। Jharkhand के युवा नशे के नए नए रूप का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका एडिक्शन होने पर युवा इलाज के लिए आने लगे हैं। कई युवा इसकी चपेट में आकर बीमार हो रहे हैं। फील गुड से फील बेटर की स्थिति में जाने की इच्छा रखने वाले युवा धीरे धीरे नशे की लत का शिकार हो रहे हैं। बता दें, राज्य में नशे का स्पेशल क्लिनिक केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान में चलता है। यहाँ नशे की लत वाले शिकार लोगों की संख्या करीब 40 फीसदी की दर से बढ़ रही है। 2021 में संस्थान के नशा मुक्ति केंद्र में 1500 नए मरीज का इलाज हुआ था, जबकि 2022 में यह संख्या करीब 2300 पहुंच गई। वहीं 2023 में मई तक ही 900 मरीज आ चुके हैं। पलामू बाल गृह से नाबालिग फरार। पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर में संचालित बाल गृह से एक नाबालिग लड़का फरार हो गया है। घटना 8 जुलाई की बताई जाती है, पर पुलिस को बाल गृह से आधिकारिक सूचना 10 जुलाई यानी दो दिन बाद दी गई। इसके बाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज करते हुए मामले में छानबीन में जुट गई है। बता दें, बाल गृह से भागने वाला नाबालिग लड़का पहले शौच के बहाने शौचालय गया, उसके बाद शौचालय का खिड़की तोड़ा और वहां से भाग गया।
जिस तरह से घटना को लड़के ने अंजाम दिया है, उसे साफ है कि उसके लिए पूरी तैयारी की गई थी। बाल गृह के तरफ से बताया गया है कि 8 जुलाई को सुबह सात बजे शौचालय के लिए गया था। शौचालय काफ़ी देर तक बंद रहने पर बाल गृह के कर्मियों ने दरवाज़ा खटखटाना शुरू किया, लेकिन अंदर से दरवाज़ा नहीं खुलने पर कर्मचारियों ने बंद दरवाज़ा को तोड़कर देखा तो शौचालय की खिड़की टूटी हुई थी और नाबालिग भाग गया था। श्रावणी मेले में रंगदारी वसूलने वाले दस गिरफ्तार। देवघर नगर थाने की विशेष टीम ने अपराधियों की धरपकड़ के लिए छापेमारी की है। इस दौरान बाबा परिहस्त गिरोह के दस सदस्यों को गिरफ्तार किया गया। इनके पास से तीन पिस्तौल सहित आठ गोली, तीन मैगजीन व पाँच मोबाइल भी बरामद किए गए। पुलिस कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता मामले में जानकारी देते हुए एसपी सुभाष चंद्र जाट ने कहा है कि पकड़े गए सभी अपराधी बाबा परिहस्त गिरोह के सदस्य हैं। उक्त सभी लोग श्रावणी मेले में शिवगंगा इलाके में लगने वाले अस्थायी दुकानदारों से जबरन हथियार के बल पर रंगदारी वसूलते थे। धन्यवाद।